दोस्तो आज कि इस वीडियो में हम जानेंगे कि जो चक्क्यों में, फैक्टरियों में या वाटर पुम्प में 3 HP की मोटर यूज़ की जाती है वह एक महीने में या एक दिन में कितने युनिट खपत करती है और उसका एक महीने का और एक दिन का बिजली का बिल कितना आता है ये 3HP की मोटर दोस्तो सिंगल फेस की होती है जो की 230V पे बर्क करती है ये मोटर अलग अलग RPM की बनाई जाती है जो की इसकी वर्किंग के अकोरडिंग यूज की जाती है दोस्तो इससे पहले की वीडियो में हमने 3-phase 10HP और 3-phase 15HP मोटर की युनिट कंजप्शन और electricity bill के बारे में जाना था अगर आप वो दोनों वीडियो देखना चाते हैं तो मैंने उन दोनों वीडियो का लिंक उपर i button और description box में दे दिया है वहाँ क्लिक करके आप दोनों वीडियो देख सकते हैं आए वीडियो सुरू करते हैं मोटर की युनिट कंजप्शन निकालने के लिए हमें कुछ parameters की जरूरत होती है जो कि आपको मोटर की data plate पर मिल जाते हैं युनिट कंजप्शन निकालने के लिए सबसे पहले हमें HP को KW यानि कि कि किलोवाट में चेंज करना होगा HP को KW में हम इसलिए चेंज करते हैं क्योंकि युनिट कंजप्शन निकालने का जो हमारा formula होता है वह है KWH होता है यानि कि कि किलोवाट आवर इसलिए हमें सबसे पहले HP को k弃वार्ट में change करना होगा आइए हम इसे change कर लेते हैं दोस्तो 1 HP में 744 Watt होते हैं हमें 3 HP में KW पता करना है तो इसके लिए हमें 3 को 744 से गुना करना होगा जिससे कि हमें पता लग जाएगा कि 3 HP में कितने kिलवार्ट होते हैं जब हम 3 HP को 740 से गुना करते हैं तो हमारी value 2238 Watt आती है। दोस्तो ये जो हमारी value है यह Watt में है और हमें हमारी value किलो Watt में चाहिए। तो हमें इसे किलो Watt में चेंज करने के लिए इसे 1000 से डिवाइड करना होगा। आईए हम इसे 1000 से डिवाइड करके किलो वाट में चेंज कर लेते हैं। जब हम 2238 वाट को 1000 से डिवाइड करते हैं, तो हमारी KW की वैल्यू 2.238 KW आती है। इस KW की साहिता से हम हमारा बिजली का बिल निकालेंगे। आईए देखते हैं कैसे। मान लेजिए हम हमारी मोटर को रोजणा 5 गंटे चलाते हैं। तो हमारी मोटर एक दिन में अगर हम 5 गंटे चलाते हैं तो वह कितनी यूट खपत करती हैं देख लेते हैं। हमारा फोर्मूला है दोस्तो KWH यानि कि किलो वाट आवर। हमारी मोटर के KWH है 2.238 और हमारा H यानि कि हमारे आवर है 5 यानि कि हमारी मोटर को एक दिन में 5 गंटे चलाते हैं। इन दोनों को मल्टिप्लाई करने पर KWH की वेल्यू आएगी जो हमारी यूट कंजप्शन होती है। जब हम 2.238 KW को 5 आवर से गुना करते हैं तो हमारी वेल्यू आती है 11.19 KWH यानि कि ये हमारी यूट कंजप्शन है 5 गंटे की यानि कि दोस्तो जब हम हमारी 3 HP की मोटर को एक दिन में 5 गंटे यूज करते हैं तो हमारी 3 HP की मोटर 11.19 यूट खर्च करती है। इस 11.19 यूट से हम 1 महीने की यूट खर्च निकाल लेते हैं। चलने पर 11.19 खर्च करती है। सबसे पहले हम एक दिन का बिजली का बिल निकालेंगे। बिजली का बिल निकालने से पहले दोस्तों आपको पता कर लेना है कि आप जहां रहते हैं वहां लगू उदोग या गरिलू यूट का क्या चार्ज लग रहा है। और फिर उस चार्ज के अकोर्डिंग आप अपने बिजली का बिल निकाल सकते हैं। क्योंकि हर स्टेट में यह चार्ज अलग अलग होता है। मैं दोस्तों इसे यहां 8 रुपे माल लेता हूं। 8 रुपे के अकोर्डिंग हम हमारा विद्खर्च निकाल लेते हैं। हमारी 3 HP की मोटर की एक दिन की यूनिट के इंजप्शन है 11.19 यूनिट। जब हम इसे 8 से गुणा करते हैं, तो हमारा एक दिन का विजजली कर्च आता है। आइये हम 11.19 को 8 से गुणा कर लेते हैं। जब हम 11.19 से गुणा करते हैं, तो हमारा विजजली का बिल 49 रुपे 52 पैसे आता है। यानि कि दोस्तों, जब हम हमारी 3 HP की मोटर को एक दिन में 5 गंटे चलाते हैं, तो हमारा एक दिन का बिजलिका बिल 89 रुपए 52 पैसे आता है. और हमारा एक महिने का बिजलिका बिल कितना रेगा, वो भी जान लेते हैं. हमारी 3HP की मोटर एक महीने में 335.7 उनिट खर्च करती है जब हम इस 335.7 को 8 से गुना करते हैं तो हमारा 2685 रुपए आता है दोस्तो यानि कि दोस्तो जब हम हमारी 3HP की मोटर को एक दिन में 5 गंटे चलाते हैं तो हमारी 3HP की मोटर का एक महीने का बिजली का बिल 2650 रुपए आता है तो दोस्तो इस प्रकार आप अपनी 3HP की मोटर का एक दिन का या एक महीने का बिजली का बिल या यूनिट कंजब्सर निकाल सकते हैं दोस्तो आसा करता हूँ आपको आज की हमारी यह वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें और हाँ दोस्तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैन टोपिक पर वीडियो लाता रहता हूं मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नई टोपिक के साथ जय हिन जय भारत